फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे pudina kadahi chicken recipe. बहुत ही टेस्टी बनेगा। इस तरीके से बनाइए, टेस्टी जूसी, सभी को बहुत पसंद आएगा। बच्चे बड़े शौक से खाएंगे। इस तरीके से चिकन बनाएंगे, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं कैसे बनाना है। मैंने लिया है चिकन। चिकन को साफ़ धो लिया है। ये मैंने लिया है टमाटर, प्याज, हरी मिर्च। ग्राइंड कर लेंगे। ग्राइंड कर लिया है मैंने। गैस पे कढ़ाई चढ़ाएंगे, तेल डालेंगे, तेल को अच्छे से गर्म करेंगे। उसके बाद चिकन को फ्राई कर लेंगे अच्छे से। चिकन का सारा पानी सूख जाए तब तक चिकन को अच्छे से भूनते रहेंगे। चिकन को मैंने भून के निकाल लिया है। ये देखिए, कुछ मैंने खड़े मसाले लिए हैं, उसी तेल में डालेंगे थोड़ा तेल और उसके बाद खड़े मसाले खड़े मसाले चटकने लगे। उसके बाद जो मैंने मसाला ग्राइंड किया था मसाले को डालेंगे। अब इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। मैंने लिया है वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, वन टीस्पून गरम मसाला, टू टीस्पून धनिया पाउडर, वन टीस्पून हल्दी पाउडर, वन टीस्पून chicken masala. मसाले को डाल के अच्छे से चलाते हुए भून लेंगे। टू टीस्पून डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। नमक डालेंगे स्वाद अनुसार। नमक डाल के चलाते हुए एक बार फिर से भून लेंगे। मसाला अच्छे से भुन गया है। अब फ्राई किया हुआ चिकन डालेंगे। चिकन डाल के चलाते हुए पाँच मिनट और भून लेंगे मीडियम फ्लेम पे। ऊपर से डालेंगे सूखा पुदीना। पुदीने वाला चिकन बहुत ही टेस्टी लगता है, गर्मी में ज़रूर बनाइए इस तरीके का चिकन। पुदीना डाल के चलाते हुए अच्छे से भूनेंगे। ढक्कन ढक के लो फ्लेम पे पकाएंगे। ये देखिए चिकन तैयार है। मैंने पानी डाल के थोड़ा सा और पकाया था। पुदीने वाला कढ़ाई चिकन तैयार है। बहुत ही टेस्टी बना है। कम टाइम में, आसान तरीके से, कम मसालों में सभी को बहुत पसंद आएगा। इस तरीके से ट्राई कीजिएगा। अगर आपको कढ़ाई चिकन की रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, कमेंट्स और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा।